नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से एक बार Jobs Today में। दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है वो होने वाली है इसरो के ऊपर। यहाँ पे बहुत अच्छी वैकेंसी निकल के आई इसरो की तरफ से। ये रिक्रूटमेंट 2020 की है जो कि ऑनलाइन फॉर्म भरी जा रही है। दोस्तों इसरो की तरफ से ये बहुत अच्छी वैकेंसी आ चुकी है और इसमें आपकी किसी तरह की कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगती है। वेरियस पोस्ट पे ये वैकेंसी आई है, डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट है, मैं आपको वीडियो में आगे चल के बताऊंगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे सैलरी आपकी जो है छप्पन हज़ार तक जो है यहाँ पे रखी गई है और भी ज़्यादा सैलरी इसकी है, तो वो सारी डिटेल मैं आपको वीडियो में बता दूंगा आगे चल के। दोस्तों आगे बढ़े उससे पहले आप लोग करना है इस वीडियो को लाइक, अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर ले, क्योंकि आपके लिए इसी तरह की खबर लेके आते रहते हैं। दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हुए जानते हैं पूरी डिटेल इस वीडियो में। तो friends ISRO various post recruitment 2020 की है, जो कि Indian space research organisation ISRO का फुल फॉर्म होता है, आप लोगों को पता होगा। अगर Post Name की बात करें, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट पोस्टों पे ये वैकेंसी आई है, जैसे Scientist, Engineer और यहाँ पे जो है Technical Assistant के लिए और Technician और Draftsman, इन सारे पोस्टों पे वैकेंसी आई है। अगर आप दसवीं पास भी हैं तो आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। आगे मैं आपको सारी डिटेल बता दूंगा। दोस्तों यहाँ पे 13 अप्रैल 2020 से इसकी जो है Starting Date वो शुरू हुई है और Last Date जो है इसकी वह 1 मई 2020 तक होगी। और दोस्तों यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया था आपका जो है किसी तरह कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगती है, बिल्कुल ही मुफ्त यहाँ पे है, आप लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बात करें अगर दोस्तों जॉब की तो ये ऑल ओवर इंडिया है। इंडिया के अगर आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो तो आप वहाँ से जो है इसे अप्लाई कर सकते हो। बहुत आसान है इसे अप्लाई करना, मैं आगे चल के सारी डिटेल बता दूंगा आपको। अगर एज लिमिट की बात करें तो एज की जो है आपकी कैलकुलेशन 30 अप्रैल 2020 से की जाएगी। ठीक है दोस्तों, 30 अप्रैल 2020 से की जाएगी, आप लोग ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे पोस्ट वन जो है, पोस्ट कोड जो वन है यहाँ पे उसका, उसके लिए यहाँ पे जो है किसी तरह की कोई जो है एज लिमिट नहीं है। अगर पोस्ट टू से लेके एट की बात करें तो यहाँ पे जो अठारह से लेके पैंतीस ईयर तक है। अगर किसी भी you are candidate का तो उनके लिए यहाँ पे इतनी एज रखी गई है। अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो आपको उस आधार पे छूट मिल जाएगी एज में। अगर दोस्तों पोस्ट नाइन से लेके और ट्वेंटी वन तक की बात करें अगर, तो यहाँ पे जो है देख सकते हैं अट्ठारह से लेके पैंतीस ईयर्स तक जो है उनका भी एज रखा गया है। एज में रिलैक्सेशन दी जाती है दोस्तों यहाँ पे एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से, जैसे कि एस सी एस टी के लिए यहाँ पे जो है वह पाँच साल की छूट और ओ बी सी कैंडिडेट वालों के लिए यहाँ पे जो है तीन वर्ष की छूट दी जाती है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से। Scientist और Engineer के लिए यहाँ पे 21 पोस्ट निकली है और Technical Assistant के लिए सिक्स पोस्ट है, Technician के लिए यहाँ पे 25 पोस्ट है और Draftsman के लिए थ्री पोस्ट है। तो इतनी वैकेंसी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे जो है आपको जैसे कि मैंने बताया था कि पे स्केल जो है अलग-अलग पोस्टों के लिए अलग-अलग रखी गई है। यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं दो लाख आठ हज़ार सात सौ तक आपकी जो सैलरी हो सकती है लेवल वन पे पोस्ट वन के लिए, और पोस्ट टू से एट तक के लिए यहाँ पे छप्पन हज़ार से लेके जो है एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक है, और नाइन से लेके ट्वेंटी वन तक जो है पोस्ट के लिए यहाँ पे जो है वह फोर्टी फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड अप्रॉक्स जो यहाँ पे से स्टार्टिंग इसकी सैलरी होती है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया था कि जो Scientist Engineer हैं उनके लिए यहाँ पे जो है वह बीटेक अगर इंजीनियरिंग इन ग्रेजुएशन कर रखे हैं जो कि मास्टर इन इंजीनियरिंग में, तो वो इसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर Technical Assistant की बात करें जो वैकेंसी है उसके लिए अगर आपके पास डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग है तो किसी भी ब्रांच से, तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। Draftsman के लिए यहाँ पे और टेक्निकल के लिए 10th पास मांगी गई है। Technician के लिए यहाँ पे देख सकते हैं जो मांगी गई है वह 10वीं पास और प्लस आपके पास आईटीआई की सर्टिफिकेट होनी चाहिए रिलेटेड ट्रेड से, ठीक है। और Draftsman के लिए भी यहाँ पे जो है सेम ही क्वालिफिकेशन है, 10वीं पास होनी चाहिए और आईटीआई की सर्टिफिकेट होनी चाहिए। आप लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों पोस्ट की अगर बात करें कितने पोस्ट पर यह वैकेंसी आई है, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे जो है वह 55 है, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान में रख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग कि क्या क्या यहाँ पे जो है वह आपकी जो डॉक्यूमेंट लगेगी जब आप अप्लाई करोगे तो। और अब बात करते हैं इसे जो है selection will be based on किस पे है, मतलब किस तरह से आपकी जो है यहाँ पे वह सिलेक्शन ली जाएगी। तो 1 से लेके 8 तक जो भी कैंडिडेट पोस्ट कोड यूज़ करते हैं, अगर 1 से लेके 8 तक अगर कोई स्टूडेंट वाले फॉर्म भरते हैं तो उनको यहाँ पे सिर्फ इंटरव्यू लिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। अगर जो है 9 से लेके 21 तक वाले जो भी पोस्ट भरते हैं तो उनके लिए यहाँ पे रिटन एग्ज़ाम जो है वो मेंशन की गई है। मैंने वैसे आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है ऑनलाइन, जहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप लोग इच्छुक हो, अगर आप लोग के पास क्वालिफिकेशन है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।